Student, this video is class first of Bhartiyam Public School. आज हम करेंगे E.V.S में चैप्टर 11 our helpers की बैक एक्सरसाइज। Our helpers, जैसे मैंने आपको बताया था, हेल्पर्स होते हैं जो हमारी मदद करते हैं, हमारे मददगार हेल्पर्स होते हैं। चलिए इसकी बैक एक्सरसाइज करते हैं। फर्स्ट है A, circle the correct option. हमें कुछ शब्द दिए हुए हैं, जो करेक्ट ऑप्शन होंगे उसको सर्कल करेंगे हम। फर्स्ट है the doctor oblique watchman guard our home. तो जो करेक्ट ऑप्शन है उसे सर्कल करना है। तो इसमें क्या है, गार्ड ओवर होम। गार्ड कौन करता है हमारे होम को? वॉचमैन करता है, डॉक्टर करता है, कौन करता है? वॉचमैन करता है। तो वॉचमैन को सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है second, the teacher oblique cook teachers in the school. तो टीच कौन करता है, हमें पढ़ाता कौन है, कुक या टीचर्स? तो कौन पढ़ाता है, टीचर्स पढ़ाते हैं। तो टिक करेंगे, इसे सर्कल करेंगे हम। थर्ड है हमारा the cobbler oblique plumber repair leaking taps. तो जो टैप्स लीकिंग करती है उसे रिपेयर कौन करता है, कॉबलर करता है, प्लम्बर करता है। तो प्लम्बर करता है, तो इसे सर्कल करेंगे हम। नेक्स्ट है question four, the nurse oblique maid help the sick. जो हेल्प करता है सिक को, बीमारों की मदद करता है, कौन करता है, नर्स करती है या मेड करता है? तो नर्स करती है, तो सर्कल करेंगे इसको। नेक्स्ट है the farmer oblique sweeper sweep the street. गलियों की सफाई कौन करता है, फार्मर करता है या स्वीपर करता है, कौन करता है, स्वीपर करता है। तो सर्कल करेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा write true, T for true and F for false statements. Means हमें कुछ ट्रू फॉल्स दिए हुए हैं, जो सही होंगे उसको हम सर्कल सॉरी ट्रू लिखेंगे और जो गलत होंगे उसे हम फॉल्स लिखेंगे। फर्स्ट है हमारा we sit a barber for a hair cut. हम विजिट करते हैं, बार्बर के पास जाते हैं का बाल कटवाने के लिए जाते हैं। जब बार्बर के पास आप विजिट करते हैं, जाते हैं, तो बाल कटवाने ही जाते हैं, तो ये सही है, तो ट्रू लिखेंगे। नेक्स्ट है हमारा the cobbler stitches our clothes. Cobbler क्या करता है, कपड़े सिलता है, ये सही है? नो, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है हमारी, तो इसमें फॉल्स लिखेंगे हम।
नेक्स्ट है the grocer green grocer sells fruits and vegetables. जो ग्रीन ग्रोसर होता है यानी सब्जी वाला, उससे हम सब फ्रूट्स यानी फल और सब्जियां खरीदते हैं। सही है, बिल्कुल सही है, करेक्ट स्टेटमेंट है ये, तो इसको लिखेंगे ट्रू। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं अब। नेक्स्ट है हमारा four, helpers make our life easy. True है, बिल्कुल ट्रू है, क्योंकि जो हेल्पर्स होते हैं उनके साथ हमारी जो लाइफ होती है वो इजी हो जाती है, क्योंकि वो हमारी मदद करते हैं हमारे काम में, तो इसलिए ट्रू लिखेंगे। नेक्स्ट है we should speak rudely to the people who help us. Means जो हमारी मदद करते हैं, हेल्प करते हैं हमारी, उनसे हमें रूडली बात करनी चाहिए। रूडली बात करनी चाहिए? नो, ये फॉल्स है, हमें रूडली बात नहीं करनी चाहिए, तो इसलिए फॉल्स है तो एफ लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question C, answer the following questions. इसका मैंने अलग से आपको वीडियो बना दिया है, आप उसको चेक कर लीजिएगा, देखिएगा, उसमें क्वेश्चन आंसर ही करवाए हैं मैंने ओनली। नेक्स्ट है हमारा पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस। इसमें हमें कुछ पिक्चर दी हुई हैं, हमें मैच करना है, जैसे फर्स्ट और जो मैच करने हैं वो नंबर के साथ में लिखेंगे हम। जैसे फर्स्ट है हमारा, फर्स्ट लिखना है, फर्स्ट का मैच है हमारा डी। क्लोथ, क्लोथ कौन बनाता है? टेलर बनाता है, तो हम सी लिखेंगे नेक्स्ट में, ब्लॉक में। नेक्स्ट लाइन में आएंगे सेकंड नंबर, सेकंड नंबर के सामने लिखेंगे डी कॉबलर, जो क्योंकि शूज़ है, शूज़ कौन बनाता है? कॉबलर बनाता है, तो डी लिखेंगे सेकंड के सामने। नेक्स्ट थर्ड नंबर लिखेंगे नेक्स्ट लाइन में, उसके आगे लिखेंगे ए, क्योंकि बाल कौन काटता है? बार्बर काटता है, तो ए हम लिखेंगे यहाँ पर थर्ड के आगे। नेक्स्ट लाइन में फोर नंबर लिखेंगे, फोर नंबर है हमारा खाना है, फूड है, तो फूड कौन बनाता है? कुक, यानी ई लिखेंगे हम, इसका मैच ई है तो ई लिखेंगे, फूड बता-, बनाता है, कुक बनाता है फूड। नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे फाइव नंबर, फाइव नंबर हमारा मिल्क मैन देता है हमें मिल्क, तो मैच बी है हमारा, तो बी लिखेंगे। मैंने एक्सरसाइज कंप्लीट करा दी है, आप भी इसे बुक के अंदर कंप्लीट कीजिए। Thank you.